हलो दोस्तों आई वेलकम यॉल ओन एई सी प्लस डिजिटल प्लेट्मॉम ओप एडवांस इंजिनिरिंग क्लास तो जैसा कि सभी लोगों को पता है कि ससी जेई का डीटेल नोडिपिकेशन आउट हो चुका है आप लोगों ने डेफिनेटली इस नोडिपिकेशन को देख भी लिया होगा और जो इंपोर्टेंट डेट यहां पर मेंसन की हुई है वो भी आपके ध्यान में होगी तो आप लोगों को एक बार और में रिकॉल करा देता हूँ कि देखिए एप्लिकेशन फॉर्म आपके स्टार्ट हो गए है 28 तारिक से और जो लास्ट डेट है एप्लिकेशन फॉर्म की वो है 18 अपरली आपको 20 दिन का समय मिला है एप्लिकेशन फॉर्म को फिल करने के लिए और जो टेंटेटिव एक्जाम डेट है CBT1 की वो जो पहले उन्होंने केलेंडर में मेंशन की थी अभी भी वही है चार से लेके 6 जून के बीच में तो डेफिनेटली पूरे पूरे चांसे से की इसी डेट में ये एक्जाम हो जाएगी दिखिए इस सेशन में में आप लोगों से दो जो भोती ज्यादा स्टुडेंट के डाउट कि सर क्या डिगरी है हमारे पास तो हम सभी पूस्ट के लिए इलीजिबल हैं डिपलोमा है हमारे पास तो हम कौन-कौन सी पूस्ट के लिए इलीजिबल हैं तो यह दोनों डाउट में यहाँ पर डीटेल में डिसकस करने वाला हूं सेशन के लास्ट तका बने रही ह सबसे पहले मैं आपको बताता हूं कि क्या final year वाले student इसमें eligible होंगे या नहीं होंगे हम यहाँ पर सीधा चलते हैं जो detail notification यहाँ पर आया है तो अगर आप detail notification देखेंगे page number 3 पर पेरा नम्मर 2.4 तो यहाँ पर इन लोगों ने mention किया हुआ है कि जो भी relevant documents हैं जिसे की mark street degree तो यह relevant document आपके cut of date से पहले के होना कमपल सरी है यह दिखेंगे पूरा paragraph यहाँ पर mention किया हुआ है यहाँ पर उन्होंने बोल रखा है कि जितने भी document है वो आपके cut of date से पहले के होना ज़रूरी बड़ देखें इस notification में उन्होंने कहीं पर भी mention नहीं किया है कि cut of date का मतलब क्या है तो हम जानेंगे कि cut of date का मतलब यहाँ पर क्या है अब अगर मैं बात करता हूँ यह 2024 के detail notification के बारे में मैं आप लोगों को बता रहा हूँ देखेंगे इस से पहल document यहाँ पर mention किया हुआ था कि जो भी आपके relevant document है वो cut of date से पहले के होना कमपल सरी सेम notification यह था कुछ भी इसमें changes नहीं था तो इसमें भी उन्होंने mention किया हुआ था कि cut of date से पहले बड़ इस notification में भी कहीं पर भी यह नहीं बताया गया था कि cut of date क्या है अब हम बात करते है जो 2022 में 2022 में exam हुई थी उसका जो detail notification था तो यहाँ पर जब आप देखेंगे education qualification से related point को तो यहाँ पर दिकिये उन लोगों ने date को mention किया था date को mention किया था यह exam जो हुई थी यह जो exam 2022 में हुई थी इसकी form billing की जो last date थी वो थी 2009-2022 form billing की last date थी और यही last date को इन्होंने बोलके रखा था यह क्या है cut of date देखें minimum education qualification experience on before 2009-2022 अब देखें सर यहाँ पर तो इन्होंने directly date दे रखी थी बट इससे अभी जो notification आया उसमें date नहीं दे रखी तो मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा कि इसी paragraph को अगर आप पूरा complete पढ़ेंगे तो इसमें भी वही point mention किया गया था कि जो भी relevant document है वो cut of date से पहले के होना देखें उन्होंने date भी दे रखी थी और यहाँ पर यह point भी mention किया था कि cut of date इसका मतलब क्या हुआ कि cut of date जो है वो जो exam form को फिल करने की last date होती है वही cut of date होती है तो I think आप लोग अभी समझ रहे होंगे कि अगर हम इस detail notification की बात करें कि इस detail notification में cut of date क्या consider की जाएगी तो आप मान के चलिए कि जो form filling की last date है it means 18th of April 18th of April से पहले अगर आपकी degree diploma complete है तो definitely आप इस exam के लिए eligible हो otherwise कोई कुछ भी बोले बट आप ध्याना किये बिटा कि आप इस exam के लिए eligible नहीं हो अगर आप final semester में हो तो आप लोगों को पता है कि final semester का result जो है वो जून के बाद ही आएगा जून जून के बाद ही आएगा अप्रेल तक तो exam भी नहीं होती है final year के student का तो definitely final year वाले student ना तो degree वाले ना डिप्लोमा वाले इसके लिए eligible अभी तक कुछ students हमारी बात भी हुई है जो already working है तो उन लोगों से भी बात हुई है sir अभी तक कभी भी एसे student वहाँ पर नहीं select हुए है जो की final year में थे running में थे उनकी degree डिप्लोमा complete नहीं हुआ था और उन्होंने फॉम फिल किया था अचा एक बात और मैं आप लोगों को बता देता हूँ जब आप फॉम फिल करने जाओगे तो वहाँ पर वहाँ पर भी आपसे पूछा जाए इसका भी option definitely मिलेगा बट दो याज चोईस का option किन student के लिए मिलेगा जिनकी degree डिप्लोमा अप्रेल से पहले complete हो चुकी होगी तो I hope कि आप लोगों को यह doubt आपका clear हो गया होगा next जो student का doubt होता है कि sir इस vacancy में degree वाले eligible है या डिप्लोमा वाले तो आप लोगों को मैं बताना engineering from the recognized university तो यहां पर जहां पर डिगरी लिखा हुआ है देखिए clear cut mention किया हुआ डिगरी तो यहां पर डिगरी वाले इस्टूरे इलिजिबल है बड़ यहां पर और मैं देखिए three year diploma three year diploma के साथ में two year का experience तो दीगरी डिप्लोमा वाले इसमें दोनों eligible होंगे बट डिप्लोम वालों के लिए two year का experience required हम एसी वेकेंसी की बात करते हैं जहां पर केवल क्या लिखा हुआ है डिप्लोमा three year diploma in civil engineering तो अगर हम बात करें three year diploma in civil engineering यहां पर लिख रका है तो इस वेकेंसी के लिए डिगरी वाले student भी eligible रहेंगे अभ्यान है कि जो student का doubt होता है कि सर अगर डिप्लोमा लिखा हुआ है तो क्या उसमें डिगरी वाले student eligible है तो definitely उसमें डिगरी वाले student भी eligible है क्योंकि यहां पर यह जो qualification लिखी हुई है यह minimum qualification लिखी हुई है essential minimum qualification तो I hope आप लोगों को आपके दोनों जो doubt है वो clear हो गए होंगे so thank you very much